हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से आपका कैप ऑफ एजुकेशन के YouTube चैनल पर स्वागत है। मैं मोहम्मद जुनैद और हम लोग मैथ्स पढ़ रहे हैं। अभी फर्स्ट वॉल्यूम है, लेसन टू पढ़ रहे हैं, इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री। आप लोग को दो दिन से वीडियो नहीं मिला होगा। होता क्या है कि आप लोग पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं ये हम लोग को पता नहीं चल पा रहा है। आप लोग का कुछ कमेंट नहीं कमेंट नहीं आता है। आप लोग बनाते हैं भी या नहीं बनाते हैं। शायद फिजिक्स सॉरी केमिस्ट्री का आपका क्लास चल रहा है, इंग्लिश का क्लास चल रहा है, आप लोग को देखने से लगता नहीं है। लगता है आप लोग बस नॉर्मली जैसे क्लास में जाते हैं टाइम पास के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, तो ऐसा पढ़ाई नहीं कीजिए। मेरा ये मानना है कि आप लोग को अच्छे से पढ़ाई करना चाहिए। आप लोग को ऑनलाइन भी क्लास मिल रहा है और ऑफलाइन क्लास आप लोग कहीं ना कहीं करते ही होंगे, तो इससे ये फ़ायदा होगा कि आप लोग का ये रिवीजन टाइप से हो जाए या फिर कोई वैसा लेसन हो। कुछ लोग का क्लास दूसरे लेसन से स्टार्ट होता है साइंस में या फिर मैथ्स में ही, तो उन लोग का ये चीज़ अच्छे से पढ़ाई हो जाएगा, पहले भी पढ़ाई हो जाएगा, फिर ऑफलाइन क्लास में आप इसको दोबारा रिवीजन कर लीजिएगा। लेकिन आप लोग को पहले एक पढ़ाई को एक सिस्टम में लाना होगा। ये ऐसे बिना मन का पढ़ाई नहीं होता है, ढंग से पढ़ाई करना पड़ेगा आपको अच्छे मन से, पूरे जोश के साथ, ताकि आपका रिज़ल्ट भी अच्छा आए। ये आप लोग कुछ बताते नहीं, कुछ कमेंट नहीं रहता आप लोग का कि आप लोग से क्या बना क्या नहीं बना। 2.1 ख़त्म हो गया, 2.1 हम बोले बना लेने के लिए, कितने लोग बनाए नहीं पता चला। 2.2 पढ़ रहे हैं हम लोग, क्या पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं, कितने क्वेश्चन बनाए हैं। 2.2 का हम चार क्वेश्चन बताए थे, उसके बाद क्वेश्चन और भी सारा है, लगभग उन्नीस बीस क्वेश्चन है। और उस बीस क्वेश्चन में से आप लोग क्या बनाए हैं फिर दोबारा ये तो बताना होगा ना आप लोग को कि हर एक क्वेश्चन को, एक एक क्वेश्चन को आपका ये मतलब है कि एक एक क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व किया जाए, फिर उस क्वेश्चन को आप कॉपी पे बस नोट कीजिएगा, वो तो सही नहीं रहेगा। आप बनाइए उस लेसन को, उस एक्सरसाइज को, बनाने के बाद जो प्रॉब्लम आता है उस प्रॉब्लम को आप कमेंट कीजिए। डायरेक्टली आप यूट्यूब पे कमेंट नहीं कर सकते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे कमेंट कीजिए, इंस्टा सॉरी इंस्टाग्राम नहीं टेलीग्राम में ग्रुप जो है उस पर कमेंट कीजिए, वहाँ से हम लोग आपका प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। बट आप लोग अगर पढ़ना चाहिएगा तो, वैसे अगर टाइम पास करना है कि सिर्फ आना है बस टाइम पास करना है, क्लास में भी टाइम पास यहाँ भी टाइम पास, तो ऐसा नहीं होता है। मन लगा कर पढ़ाई करना होगा, क्योंकि ये आपका फ्यूचर का सवाल है। ट्वेल्थ के बाद आपका यहाँ से पूरा प्लेटफॉर्म ही चेंज हो जाएगा। आप अगर ढंग से पढ़ाई किए होंगे, अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा तो फिर अच्छा खासा नौकरी भी मिलेगा, जॉब भी मिल सकता है, या फिर कुछ अपना आपको इंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट करना हो तो भी कर सकते हैं। लेकिन यही है कि अगर आप अभी ही मन नहीं लगाइएगा, आपका शुरुआती पढ़ाई है, आपका मन नहीं लग रहा होगा, तो यहाँ से फिर आपका डायरेक्शन ही चेंज हो जाता है, रास्ता ही चेंज हो जाता है। अब रास्ता चेंज करना है या फिर पढ़ाई को सही सीरियसली लेकर पढ़ाई करना है, वो तो आप पे डिपेंड करता है कि आप करना क्या चाहते हैं। यहाँ पे हम लोग बस पढ़ाई करते हैं, टीचर आते हैं आप लोग को बोल देते हैं, आप लोग को पढ़ा कर चले जाते हैं। इंग्लिश वाले टीचर आए, इंग्लिश वाले सर पढ़ाए, कुछ भी पढ़ा के चले गए, नाउन पढ़ा दिए, केमिस्ट्री वाले सर कुछ पढ़ा दिए, हम पढ़ा दिए कुछ मैथ्स में पढ़ लिए। लेकिन बस वही है कि हम लोग वीडियो देख लिए, वो भी देखे, आधा देखे आधा नहीं देखे, वहीं पे आधा पे छोड़ दिए।
तो ये से इस तरह से पढ़ाई थोड़ी होता है। पढ़ाई करना है तो अच्छे से सीरियसली होकर पढ़ाई करेंगे। आप लोग खुद बताइए कि आप लोग को क्या पढ़ना है, कोई इस लेसन में कहीं पे कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है, अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो वो भी कमेंट कीजिए, वो भी बताइए कि सर ये चीज़ समझ में नहीं आता है, ये समझ में नहीं आया, या फिर ये बताइए हम ये क्वेश्चन बनाए, ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ। मानते हैं कि केमिस्ट्री में और इंग्लिश में प्रॉब्लम नहीं होता, उसमें दिक्कत नहीं होगा कि आपसे क्वेश्चन डायरेक्टली बनाते नहीं हैं, डायरेक्टली अभी सॉल्व नहीं कर रहे होंगे तो उससे नहीं है कि उसको याद कर लेना है, हमको समझना और याद करना है। लेकिन मैथ्स जो पढ़ रहे हैं, जो भी मैथ्स में पढ़ाई कर रहे हैं अभी तक जो भी किए हैं, उसमें कुछ ना कुछ तो बनाए होंगे। 2.1 में एक क्वेश्चन था जिसमें कुछ क्वेश्चन हम बताए, कुछ क्वेश्चन बोले कि आप लोग बनाइएगा। 2.2 में चार क्वेश्चन बनाए और बोले कि आगे बनाइएगा। तो इससे क्या होता है कि अगर आप लोग का कमेंट आता है, आप लोग खुद पढ़ाई के लिए सीरियस रहते हैं, पढ़ाई करना चाहते हैं, तो वहाँ पे समझ में आता है हम लोग को कि हाँ अच्छे से मेहनत करके पढ़ाना है और ज़्यादा हम लोग को थोड़ा सा ये टाइम देना पड़ेगा इन लोग को, इन लोग को टाइम देने में फ़ायदा है। लेकिन क्या है कि आप लोग खुद सीरियस नहीं हो रहे हैं तो कहाँ से पढ़ाई हो पाएगा फिर। अच्छे से पढ़ाई कीजिए। हम लोग आगे पढ़ते हैं 2.2 का जो क्वेश्चन आगे है उसमें से कुछ क्वेश्चन और बता रहे हैं, बाकी आप लोग बनाइए और बनाने के बाद जो प्रॉब्लम हो उसे कमेंट कीजिए, बताइए हम लोग को, ताकि हम लोग जाने कि आपकी बीमारी क्या, आपको क्या समझ में नहीं आ रहा है, आपसे क्या क्वेश्चन नहीं बन पा रहा है, और पढ़ाई को सीरियस लेकर पढ़ाई कीजिए। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। 2.2 का 5 नंबर जो क्वेश्चन है, 5 से स्टार्ट हो जाता है, निम्नलिखित फलनों को सरलतम रूप में, मतलब उसको क्या करना है, सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है। क्वेश्चन है कि tan inverse root under one plus x square, tan inverse root under one plus x square minus one by x, और यहाँ पे दिया है कि x is not equal to zero, मतलब जब x को सॉल्व करके लाइएगा तो x का वैल्यू जो आना चाहिए वो जीरो के बराबर नहीं आना चाहिए, ये हम लोग को दिखाना है। तो इसका जनरल फॉर्म निकालना है, x का वैल्यू जीरो नहीं आना चाहिए। तो कुछ क्वेश्चन जो होता है डायरेक्टली मैथ्स का डायरेक्टली फार्मूला पर बैठालते हैं, फार्मूला पे सेट करते हैं और उसको बनाना शुरू करते हैं। और कुछ क्वेश्चन जो होता है जिसमें हम लोग को एलिमिनेट करना पड़ता है, कुछ हम लोग को एक्स्ट्रा वैल्यू मानना पड़ता है, प्रतिस्थापित करना पड़ता है उसके मान को।
सेव करे के बाद वैसा वीडियो ना हो पाए फिर से करे के पड़ी।
हम्म, तो पहले कट कर हम लोग को इसमें इसका सरलतम मान निकालना है। कुछ क्वेश्चन जो आपका ट्रिगोनोमेट्री का होगा उसमें डायरेक्टली फार्मूला यूज़ करेंगे और डायरेक्टली फार्मूला से उसका सॉल्यूशन निकाल के निकल करके आएगा। और कुछ में होता है कि उसका एलिमिनेट करना पड़ता है, मतलब उसके जगह पर प्रतिस्थापन करना पड़ता है, कुछ अलग मान रखना पड़ता है, उसके बाद निकल करके आता है। तो कई दफ़ा आपका ये प्रॉब्लम होगा कि सर एक्स के जगह पर कभी आप साइन थीटा यूज़ कीजिएगा, कभी कॉस थीटा यूज़ कीजिएगा, कभी टेन थीटा यूज़ कीजिएगा, तो हम लोग को वहाँ पे कैसे समझना है कि कहाँ पे कौन सा मान डाला जाएगा, एलिमिनेट किया जाएगा। तो उसके एलिमिनेशन के लिए कुछ रूल होता है। जैसे अगर कभी भी फॉर्मूला में या फिर जो क्वेश्चन है आपका वहाँ पे ये दिखे कि value a square plus x square के रूप का हो, तो वहाँ पर x के जगह पर हम एलिमिनेट करते हैं x equal to a tan theta.
ये एलिमिनेट किया जाता है, मतलब जो भी मान होगा x का वो मानेंगे टेन थीटा के रूप में और जो a रहेगा वो उसके मल्टीपल में रह जाएगा। उसी तरह अगर माइनस में रहे a square minus x square हो तो वहाँ पर हम लोग x के जगह पर एलिमिनेट करेंगे। किसी किसी क्वेश्चन में होगा a के जगह पर साइन थीटा और किसी में एक x के जगह पर हो जाएगा a कॉस थीटा। ए का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो रहेगा, जैसे इस क्वेश्चन में x के साथ में वन है तो a के जगह पर यहाँ पर वन हो जाएगा, मतलब कुछ नहीं लिखेंगे। और अगर कभी ऐसा हो जाए, उल्टा हो जाए कि x square minus a square हो जाए तो वहाँ पे क्या करना होगा, तो यहाँ पे हम लोग x के जगह पर यूज़ करते हैं ए सेक थीटा। ये इस तरह से एलिमिनेट करते हैं उसके मान को ताकि इजी वे में क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सके। तो यहाँ पे एलिमिनेट करना है तो किस रूप में वन प्लस एक्स स्क्वायर है। फॉर्मूला क्या होता है, a square plus x square के रूप का अगर हो तो वन का स्क्वायर भी तो हो सकता है, वन का स्क्वायर वन ही होता है। तो इसको ऐसे ही लिखिए, tan inverse root under one plus x square है, तो यहाँ पे डायरेक्टली कर देते हैं लेट माना कि, हिंदी में इसको कहते हैं माना कि x बराबर क्या मानना है, ए टेन थीटा, ये ना मानते हैं। तो ए के जगह पर तो क्या है यहाँ पे वन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ही रह जाएगा। तो इसलिए हम इसको चाहे तो लिख सकते हैं थीटा बराबर हो जाएगा बाद में टेन इनवर्स एक्स। तो यहाँ पे वन वैसे ही प्लस एक्स स्क्वायर, तो ए के जगह एक्स के जगह पर कितना डालना है, टेन थीटा, तो ये हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा और माइनस में वन बाई एक्स, एक्स के जगह पर फिर से टेन थीटा। यहाँ पे अभी एलिमिनेट किए सिर्फ, समझ में आया क्या किया, सिर्फ यहाँ पे एलिमिनेट किए हैं, मतलब वैल्यू को चेंज किए हैं कि अगर कभी यहाँ पे ये कंफ्यूज नहीं होना है आप लोग को कि ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर के जगह पर डाल देना है ए टेन थीटा, वो कंफ्यूज नहीं करना है। अगर कभी क्वेश्चन को बनाने का ये हम तरीका आपको बता रहे हैं, टीचर लोग करते होंगे, देखते होंगे आप लोग कि अगर हम चाहें तो यहाँ पे डायरेक्टली कर सकते थे कि लेट कर लिए बउआ एक्स बराबर टेन थीटा, उसके बाद सॉल्व कर दिए क्वेश्चन को, तो वैसे ही सॉल्व कर सकते थे। लेकिन हम ये एक मेथड बताएं आपको, ये एक ट्रिक है कि अगर कभी भी ट्रिगोनोमेट्री के क्वेश्चन में ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर के फॉर्म में अगर क्वेश्चन रहा तो एक्स के जगह पर आपको मानना है टेन थीटा, बाकी जैसे क्वेश्चन रहेगा सेम वैसे ही बनाना है, प्रोसेस सेम टू सेम रहेगा, लेकिन सिर्फ एक्स के जगह पर आपको एलिमिनेट करके मान लेना है टेन थीटा, और उसके साथ में ए जो है वो यहाँ पे जो स्क्वायर मिलेगा वो नंबर होना चाहिए। तो यहाँ पे वही किए कि एक्स के जगह पर टेन थीटा लिख दिए और उसके बाद फिर जहाँ पे एक्स था वहाँ पे टेन थीटा डाल दिए, तो एक वही से ही रह गया टेन स्क्वायर थीटा, एक्स के पर थीटा और यहाँ पे टेन थीटा। अब आगे इसको सॉल्व करते हैं तो ये टेन इनवर्स वैसे ही दसवां में हम लोग फॉर्मूला पढ़े थे root under one plus tan square का, टेन स्क्वायर थीटा का फार्मूला सेक स्क्वायर थीटा होता है और माइनस में वन बाई टेन थीटा।
कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब यहाँ से आगे सॉल्व अगर किया जाए इसको तो sec square theta tan inverse वैसे ही रह जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ गया sec theta minus one by tan theta. इसको चाहें तो हम ऐसे कर सकते हैं, एक साथ लिख देते हैं इसको। यहाँ पे ये ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। ये जो है ये ये सॉरी ये अलग है, यहाँ से ये भी टेन इनवर्स अलग दिया गया है, ये बाई के रूप में अलग है, इस फॉर्म में आ गया। अब इस फॉर्म को फिर से हमको चेंज करना है, तो इसको हम लिख सकते हैं टेन इनवर्स वैसे ही रह जाएगा, सेक थीटा माइनस वन, तो सेक थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई कॉस थीटा। सब फॉर्मूला बबुआ, सब फॉर्मूला देख लीजिएगा, अच्छे से याद कीजिएगा। By one by tan theta को लिख सकते हैं हम लोग sine theta by cos theta. फिर ऊपर आते हैं, इसलिए हम छोटा लिखते हैं कि बार बार मिटाना ना पड़े। <clears throat> टेन इनवर्स वैसे ही इसका एलसीएम ले लेंगे तो यह आ जाएगा कॉस थीटा, यहाँ पे बच गया one minus cos theta by sine theta by cos theta. Cos theta से ये वाला कॉस थीटा हो गया कैंसिल आउट, तो ये बच गया tan inverse one minus cos theta by sine theta. अब इसको तोड़ सकते हैं, वन माइनस कॉस थीटा है तो देखिए हम लोग फॉर्मूला याद किए होंगे आप लोग, इसका फॉर्मूला होता है one minus cos two theta equal to two sine square theta. और साइन थीटा के लिए याद किए होंगे कि साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है sine two theta equal to two sine theta into cos theta. इन दो फॉर्मूला का यूज़ करना है हम लोग को, लेकिन क्या है ये one minus cos two theta होना चाहिए था तो ये टू साइन स्क्वायर थीटा होता, लेकिन यहाँ पे क्या है वन माइनस कॉस थीटा है, यहाँ से दो गायब है तो यहाँ से दो से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा टू साइन स्क्वायर थीटा, ये होना चाहिए था, लेकिन यहाँ से दो गायब है तो ये दो गुना में तो वहाँ बाटा में theta by two by sine theta, ये साइन टू थीटा था तो होता two sine theta into cos theta, तो ये क्या हो जाएगा two sine theta by two into cos theta by two. ये दो से ये दो खत्म, साइन थीटा बाई टू से sine square theta by two में करेंगे तो इसका स्क्वायर खत्म हो जाएगा, तो ये बचा tan inverse sine theta by two by cos theta by two, तो यहाँ बच गया टेन इनवर्स, ये हो गया tan theta by two, tan से टेन इनवर्स खत्म हो जाएगा, कट जाएगा ये पूरा, तो ये आ गया थीटा बाई टू। और यहाँ भी हम लोग सॉल्व किए थे थोड़ा देर पहले ही निकाले थे कि थीटा का वैल्यू क्या आना चाहिए, टेन इनवर्स एक्स, तो ये आ गया one by two tan inverse x. इस तरह से आपका ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। लेकिन क्या है, इस क्वेश्चन में ही आप लोग देख लिए होंगे कि अगर क्वेश्चन देखने में इजी था, छोटा सा क्वेश्चन था, लेकिन इसका सॉल्यूशन थोड़ा बड़ा होता है। बस इस वजह से बड़ा होता है कि फॉर्मूला इसमें जगह जगह पर यूज़ करना होता है और वो फॉर्मूला आप लोग याद नहीं किए होंगे। हमको लग रहा है कि आप लोग को याद नहीं है फॉर्मूला, शायद ही कुछ स्टूडेंट होंगे जिनको फॉर्मूला याद होगा, तो वो फॉर्मूला अगर अच्छे से याद कर लीजिएगा तो आपसे क्वेश्चन ईजी वे में बन जाएगा। सिर्फ कैलकुलेशन करना है, जोड़ घटाव है, बाकी फॉर्मूला का यूज़ होता है। ये आपका ट्रिक हो गया। अच्छे से इस ट्रिक के अकॉर्डिंग आप जितना भी क्वेश्चन रहेगा उस क्वेश्चन को ईजी में सॉल्व कर सकते हैं। आपको ये समझ में आ जाएगा कि कब आपको एक्स के जगह पर टेन थीटा लेना है, कब साइन थीटा लेना है, कब कॉस थीटा और कब सेक थीटा लेना है। और इससे ये फॉर्मूला डालते जाइएगा, क्वेश्चन आगे भी सॉल्व होता रहेगा। इसमें का लेसन 2.2 का क्वेश्चन सब ऐसा ही है, इजी टाइप का क्वेश्चन सब है। हम लोग आगे एक क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है six number, tan inverse one by root under x square minus one. बस हम इसलिए इस क्वेश्चन को बता रहे हैं कि आप लोग को ट्रिक पता चल जाए कि किस हिसाब से बनाना है। क्वेश्चन में देखिए, ये टेन इनवर्स छोड़ दीजिए, one by root under x square minus one, x square minus one, x square minus one मतलब एक का स्क्वायर, तो ये एक जगह पर आ गया और ये एक्स के जगह पर x square minus a square अगर हो तो हम एक्स के जगह पर क्या लेट करेंगे, एक्स बराबर लेट करेंगे ए सेक थीटा। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, लेट माना कि एक्स बराबर सेक थीटा, ये यूज करना है हमको। तो फिर अगर इससे थीटा का वैल्यू निकालिएगा तो क्या आएगा, ये हो जाएगा सेक इनवर्स एक्स। ये जब यूज करना होगा तब, अभी फिलहाल यूज नहीं करना है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आते हैं, यहाँ से सॉल्यूशन करते हैं। सॉल्यूशन टेन इनवर्स वैसे ही रह जाएगा, one by root under x square, तो एक्स के जगह पर आ गया sec square theta minus one. Tan inverse वैसे ही one by sec square theta minus one बराबर होता है tan square theta. Tan inverse वैसे ही एज जैसे है, वन बाय स्क्वायर से रूट कैंसिल होगा तो ये आ गया टेन थीटा। टेंथ में फॉर्मूला याद किए होंगे, वन बाई टेन थीटा का फॉर्मूला क्या हो जाता है, टेन इनवर्स वैसे ही one by tan theta equal to cot theta. Bracket देने का जरूरत नहीं है, कॉट थीटा आ गया। अब इसको आगे कैसे सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व करने के लिए क्या करना है हमको, टेन इनवर्स वैसे ही रहेगा जैसे है, और इसको हम ये कर सकते हैं कॉट थीटा है तो हम लोग जानते हैं कि कॉट 90 माइनस थीटा, 90 सॉरी ये 90 minus theta equal to tan theta होता है। और अगर हम ये लिखे कि tan 90 minus theta equal to हो जाएगा कॉट थीटा, तो हमको क्या चाहिए, कॉट थीटा चाहिए, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं tan 90 minus नाइन्टी, नाइन्टी को लिख सकते हैं pi by two minus theta. Tan से टेन इनवर्स कैंसिल, तो ये आ गया pi by two minus theta. Pi by two जैसे है वैसे ही रह जाएगा और माइनस थीटा के जगह पर वैल्यू अभी निकाल चुके हैं हम लोग सेक सेक इनवर्स एक्स। ये हो गया हमारा आंसर। आई होप समझ में आ गया होगा। इस तरह से हमको थोड़ा सा बुरा इस बात का लगा कि आप लोग अपना प्रॉब्लम ही शेयर नहीं करना चाहते हम लोग के साथ। जब तक आप लोग प्रॉब्लम शेयर नहीं कीजिएगा तब तक हम लोग आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं दे सकते हैं। और अगर आप हमसे पढ़ाई कर रहे हैं, आप हमसे जुड़े हुए हैं और आपको इससे कुछ प्रॉफिट नहीं मिल रहा है, कुछ फ़ायदा नहीं, एडवांटेज नहीं है, तो आप लोग का फालतू का टाइम वेस्ट होगा और हम लोग का भी टाइम वेस्ट होगा। फिर आपको पता है कि हम लोग पूरा कोर्स आप लोग को फ्री में दे रहे हैं सब सब्जेक्ट का। अभी फिजिक्स, सॉरी केमिस्ट्री, इंग्लिश और मैथ्स, ये तीन सब्जेक्ट चालू है आप लोग का। और इसके साथ साथ बात चल रहा है टीचर से, बायो वाले टीचर से भी बात चल रहा है और फिजिक्स वाले टीचर से भी बात चल रहा है। वो लोग भी बहुत जल्द आ जाएंगे, लेकिन आप लोग को पहले कुछ रिस्पॉन्स देना होगा कि आप लोग सच में पढ़ाई कर रहे हैं, हम लोग से सब सच में आप लोग को कुछ फ़ायदा मिल रहा है तो हम लोग को देने में कोई दिक्कत नहीं है। क्लास देंगे, टीचर, टीचर बाहर से बुलाना होगा तो बाहर से आएंगे, लेकिन टीचर के, टीचर की कमी नहीं होगी आप लोग को, पढ़ाई की कमी नहीं होगी। लेकिन आप लोग को कुछ दिखाना होगा कि आप लोग हाँ सच में पढ़ाई कर रहे हैं। आप लोग बताइए, कमेंट कीजिए, कुछ प्रॉब्लम होता है तो अपना प्रॉब्लम शेयर कीजिए कि सर अब ऐसा नहीं करना है कि सर मेरे पेट में दर्द है, वैसा वाला प्रॉब्लम नहीं। जो पढ़ाई से रिलेटेड प्रॉब्लम है आपका, वो पढ़ाई से रिलेटेड प्रॉब्लम, प्रॉब्लम शेयर किया कीजिए। ऑनलाइन क्लास से है, ऑनलाइन में आप कभी भी पढ़ सकते हैं। रात में आपको 10 बजे मन करे 10 बजे पढ़ाई कीजिए और उस वक्त आप अपना प्रॉब्लम कुछ आ रहा है, कुछ क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो उसको कमेंट कर दीजिए। जल्द से जल्द कोशिश किया जाएगा आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने का। रुकता तो इस तरह से आप लोग प्रॉब्लम अपना शेयर कीजिए, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे आप लोग के प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। हम यहाँ पे 2.2 को छोड़ रहे हैं, बस इसलिए छोड़ रहे हैं कि आप लोग खुद से सॉल्व कीजिए, क्वेश्चन को खुद से बनाइए और जो क्वेश्चन बचेगा उसका प्रॉब्लम आप लोग डायरेक्ट कमेंट कीजिए, ग्रुप में बताइए, ग्रुप में बताइए, पर्सनली चैट पे सर को बताइए कि सर मेरा ये प्रॉब्लम है, या फिर YouTube पे कमेंट करने में क्या जाता है, 2 से 3 सेकंड लगेगा। बताइए कि सर मेरा ये 2.2 का इतना नंबर क्वेश्चन नहीं बन रहा, उसको बताइए, फिर वो आपका सॉल्व किया जाएगा विद इन 2 और 3 डेज, 2 से 3 दिन के अंदर उसको सॉल्व कर दिया जाएगा, बता दिया जाएगा कि क्या आपका प्रॉब्लम था, किस क्वेश्चन का था। मे बी आपका नाम ना लिया जाए लेकिन आपको बता दिया जाएगा कि आपका ये प्रॉब्लम क्वेश्चन था, उसका प्रॉब्लम क्लास के तौर पर डाउट क्लास जो होता है उसके अकॉर्डिंग चलाया जाएगा। वो आप देख सकते हैं खुद से यूट्यूब पे ही। उसके बाद अगर उसके बाद सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो आप डायरेक्ट मैसेज कीजिए कि सर आप झूठा प्रॉमिस किए थे, झूठ बोल रहे थे। ऐसे आप लोग अभी पढ़ाई के लिए सीरियस होइए, क्योंकि अभी आप लोग क्वेश्चन देखे होंगे तो आप लोग को लगा होगा कि एग्ज़ाम बहुत हल्का था 12th का, लेकिन एक्चुअली में हमेशा ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा। ये इस वजह से दिया गया था क्योंकि बच्चे इस बार चार से पाँच महीने ही पढ़ाई किए थे और आप लोग को पूरा साल मिल रहा है, तो अच्छे से पढ़ाई कीजिए, अभी से ही सीरियस होइए पढ़ाई के लिए। और हम लोग का जो YouTube चैनल है वो आपको फ्री में पूरे सब्जेक्ट की पढ़ाई करवाएगी, हर एक सब्जेक्ट, पाँच सब्जेक्ट है ना, पाँचों सब्जेक्ट की। लेकिन आप लोग इसको अपने दोस्त के साथ शेयर कीजिए, लोगों को बताइए कि हम लोग आपका, हम लोग आपके लिए कर रहे हैं तो आप लोग भी कुछ मेरे लिए कर सकते हैं, हम लोग के लिए कर सकते हैं। लोगों को बताइए, दूसरे को भी बताइए कि कैप ऑफ एजुकेशन नाम का कोई चैनल है जो आपको फ्री में पूरा सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, पूरा पाँचों सब्जेक्ट पढ़ाएगा 12th का सब कुछ। ये आपका रहा होमवर्क, इसको बनाइए। नेक्स्ट क्लास में हम लोग लेसन थ्री पढ़ेंगे। अगला लेसन जो है हम लोग का मैट्रिक्स, उसके बारे में पढ़ेंगे। ये भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेसन है। और इससे पहले आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए कि जो क्वेश्चन सब आपसे नहीं बन रहा है, इसमें का कुछ क्वेश्चन ही छोड़े हुए हैं, दस बारह क्वेश्चन है जो बनाना है आप लोग को, और उसको बना करके देखिए, जो प्रॉब्लम होता है उसको कमेंट कीजिए, पहले उसको भी बताया जाएगा। और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में लेसन थ्री पढ़ेंगे, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेसन है आपके लिए, कम से कम आठ से दस मार्क्स का क्वेश्चन रहता ही है उससे। जब तक के लिए ख़त्म करते हैं इसको, इस लेक्चर को थोड़ा सा ज़्यादा भाषण हो गया है, थोड़ा सा सीरियस लीजिए पढ़ाई के लिए। हम आप लोग के फ़ायदा के लिए बोल रहे थे, हम अपने फ़ायदा के लिए नहीं बता रहे हैं। आप लोग फ़ायदा इससे लीजिए, अगर पढ़ाई कर रहे हैं, यहाँ आप टाइम दे रहे हैं तो आपको यहाँ से कुछ फ़ायदा मिलना चाहिए, आपको कुछ लगना चाहिए कि हाँ हम यहाँ टाइम दे रहे हैं, यूट्यूब पे टाइम दे रहे हैं, क्लास कर रहे हैं, तो हमको कुछ फ़ायदा हो रहा है, हमको कुछ जानकारी मिल रहा है। फालतू का टाइम वेस्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। और हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, फिर लेसन थ्री से मैट्रिक्स पढ़ाई करेंगे, मैट्रिक्स पढ़ेंगे हम लोग। और जब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू, जय हिंद।